दोस्तों OnePlus Nord 2 को मैंने एक साल एकदम प्राइमरी डिवाइस की तरह यूज़ किया है और अभी भी कर रहा हूँ। और आप जो ये वीडियो देख रहे हो अभी भी OnePlus Nord 2 से ही शूट हो रहा है। और जो भी मेरा एक्सपीरियंस रहा है इस फ़ोन के साथ वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि क्या अभी के डेट में OnePlus Nord 2 बाय करना सही रहेगा या नहीं, क्योंकि अभी के टाइम पे OnePlus Nord 2T launch हो चुका है, नथिंग फ़ोन और भी बहुत सारे फ़ोन हैं जो तीस हज़ार रुपये के रेंज में लॉन्च हो चुके हैं। तो क्या हमें उसकी तरफ जाना चाहिए या अभी भी OnePlus Nord 2 को बाय करना चाहिए? लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि OnePlus Nord 2T और नथिंग फ़ोन से अभी भी OnePlus Nord 2 बेटर है। वो कैसे, वो मैं आप लोगों को वीडियो में आगे बताऊंगा। और इस फ़ोन के कैमरा कैसा है, क्या इंप्रूवमेंट हुआ है कैमरा में, अपग्रेड हुआ है या डाउनग्रेड हुआ है, गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी है, डेली लाइफ में जो यूज़ होता है उसमें कैसा चल रहा है। और एक साल से मैं इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ तो अभी के टाइम पे इस फ़ोन की बैटरी परफॉर्मेंस कैसी है, चार्जिंग टाइम कितना लग रहा है, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अभी के टाइम पे तीस हज़ार रुपये के रेंज में आपको कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए। तो चैनल पे नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप OnePlus Nord 2T और नथिंग फ़ोन लेने का सोच रहे हो तो आप इग्नोर कर दो। रीज़न मैं आपको बताऊं तो सबसे पहले नथिंग फ़ोन के लिए आपको चार्जर अलग से बाय करना पड़ेगा, और दूसरी बात कि लो लाइट में उसका कैमरा जो है थोड़ा सा स्ट्रगल करता है, और उसके बैक में जो डिज़ाइन दिया गया है ट्रांसपेरेंट वाला, उसमें पानी और डस्ट वगैरह भी चला जाता है। और वैसे भी ये फ़ोन जो है तीस हज़ार रुपये के बाहर के रेंज का है, और अगर आप चार्जर वगैरह लगा के इस फ़ोन को बाय करोगे तो आपको पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाएगा। और OnePlus Nord 2T की बात करें तो अगर इसका कंपेयर करें OnePlus Nord 2 से तो OnePlus Nord 2 ज़्यादा बेटर है, क्योंकि OnePlus Nord 2 में जो OIS दिया गया है वो बेटर तरीके से वर्क करता है, लेकिन OnePlus Nord 2T में उतने अच्छे से OIS जो है काम नहीं करता। और आप कहोगे कि OnePlus Nord 2 में 1200 डायमेंसिटी मिलता है और OnePlus Nord 2T में 1300 डायमेंसिटी मिलता है, तो मैं आपको बता दूं कि इन दोनों प्रोसेसर में कोई भी मेजर डिफरेंस नहीं है। OnePlus Nord 2T को आप उठा के देख लो और OnePlus Nord 2 को उठा के देख लो, दोनों को अगर आप कंपेयर करोगे तो दोनों में आपको कोई भी डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिलेगा। सेम कैमरा दिया गया है, सेम डिस्प्ले है, सेम रिफ्रेश रेट हर्ट्स है और सेम आपको FPS मिलता है गेमिंग के लिए भी, और कोई भी डिफरेंस आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा इन दोनों फ़ोन में। तो हम OnePlus Nord 2 क्यों नहीं बाय करेंगे जिसका OIS जो है बेटर तरीके से काम करता है, क्योंकि वीडियो वगैरह अगर शूट करना पड़ जाता है बाहर में आपको तो वहाँ पे OIS बहुत काम आता है। एडवांटेज OnePlus Nord 2T में एक ही है कि उसमें आपको एंड्रॉयड 14 तक का अपडेट आएगा। इसके अलावा कुछ भी आपको OnePlus Nord 2T में OnePlus Nord 2 से अलग देखने के लिए नहीं मिलेगा। अब OnePlus Nord 2 की बात कर लेते हैं, क्योंकि एक साल मैंने इसको यूज़ किया है, जिस टाइम पे लॉन्च हुआ था और अभी के टाइम में क्या डिफरेंस है। जब से एंड्रॉयड 12 का अपडेट आया है तो कैमरे में कुछ न्यू फीचर्स देखने को मिले हैं और कुछ चीज़ों में इम्प्रूवमेंट भी किया गया है और कुछ चीज़ों में दिक्कत भी देखने के लिए मिल रही है अभी भी। जैसे नाइट मोड कैमरे में इम्प्रूवमेंट किया गया है, आप देख सकते हो एक एंड्रॉयड 11 की इमेज है और एक एंड्रॉयड 12 की इमेज है। एंड्रॉयड 12 की इमेज में आप नोटिस कर सकते हो कि एंड्रॉयड 12 की जो इमेज है, जो अभी इमेज ली जाती है नाइट मोड में, वो पहले के कंपेयर में थोड़ा बेटर है। और कुछ न्यू फीचर्स जो ऐड किया गया है, जैसे वीडियो रिकॉर्डिंग में मैं आपको दिखा देता हूं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि वीडियो में OIS के साथ साथ EIS का भी सपोर्ट दिया गया है, लेकिन ये 1080p 60 FPS पर ही सपोर्ट करता है। यानी आप 1080p 30 FPS या 4K पे वीडियो शूट करोगे तो OIS के साथ साथ EIS को इनेबल करके आप वीडियो शूट नहीं कर सकते, सिर्फ 1080p 60 FPS पर ही ये वर्क करेगा। बाकी बोके फ्लेयर में भी आप वीडियो को शूट कर सकते हो, बट ये प्रॉपर तरीके से उतना वर्क नहीं करता, देखने में उतना थोड़ा सा सही नहीं लगता, कहीं कहीं पे ये छोड़ देता है। और फ्रंट कैमरे में भी आपको EIS का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि अपडेट के बाद दिया गया है। और फ्रंट कैमरे में भी आपको बोके फ्लेयर का इफेक्ट मिल जाएगा। बाकी अपडेट के बाद जो है कैमरे में मुझे एक दिक्कत देखने को मिली है और ये थोड़ा सा इशू है इस फ़ोन का कि 1080p 30 FPS पे जब आप वीडियो शूट करोगे तो वो थोड़ा थोड़ा सा जो OIS जो है इसका वो जिटर करता हुआ दिखता है, लेकिन 1080p 60 FPS पे ये उतना जिटर नहीं करता, सही तरीके से वर्क करता है। लेकिन अभी जो जुलाई वाला security patch update roll out होना शुरू हुआ है, I think उसमें इसको फिक्स कर दिया गया है। अभी मेरे फ़ोन में ये अपडेट नहीं आया है, लेकिन बहुत सारे लोगों के फ़ोन में रोल आउट होना शुरू हो गया है। जब भी अपडेट आएगा मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। इसके अलावा गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो गेमिंग परफॉर्मेंस में मुझे उतना कुछ खास इंप्रूवमेंट देखने के लिए नहीं मिला। थोड़ा सा जो है स्मूथ चल रहा है पहले के कंपेयर में अभी, लेकिन हीटिंग वगैरह जो की बात करें तो हीटिंग जो है पहले जैसा था वैसा अभी भी है, कुछ खास कंट्रोल नहीं हुआ है हीट पे। मुझे लगा था कि एंड्रॉयड 12 का जो अपडेट आया है वो थोड़ा सा मेजर अपडेट है, तो हीटिंग इशू को जो है थोड़ा सा फिक्स किया गया होगा, जो फ़ोन ज़्यादा हीट होता है उसको थोड़ा सा कम किया गया होगा, लेकिन अभी भी वैसे ही हीट देखने के लिए मिल रहा है। ओवर हीट नहीं होता है, बट आप कुछ भी हेवी टास्क थोड़ा सा भी आप करोगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ फ़ोन हीट हो रहा है। और जो लोग 90 FPS पर उम्मीद लगाकर बैठे हैं कि गेमिंग में 90 FPS का सपोर्ट मिल जाएगा, तो वो उम्मीद छोड़ दें, क्योंकि एक साल हो चुका है और 90 FPS का सपोर्ट अब तक नहीं मिला है, तो अब आप क्या उम्मीद कर सकते हो कि आगे आपको इसमें 90 FPS का सपोर्ट मिलेगा। कंपनी वाले जो है बहुत चालू है, यूट्यूबर लोग के साथ मिलके जो है ये हम लोग के साथ गेम खेल जाते हैं। एक तो कई सारे यूट्यूबर्स जो है बायस्ड रिव्यू देते हैं एकदम, और इतना हल्ला करते हैं कि ये 90 FPS का सपोर्ट आपको फ्यूचर में मिल जाएगा, 90 FPS का सपोर्ट आपको फ्यूचर में मिल जाएगा। और बहुत सारे लोग ये सोचकर भी फ़ोन को बाय कर लेते हैं कि प्रोसेसर तो 90 FPS को सपोर्ट करता है, और जब बता रहे हैं कि 90 FPS का सपोर्ट आपको फ्यूचर में मिल जाएगा, इसलिए वो लोग फ़ोन को बाय भी कर लेते हैं। लेकिन एक साल होने के जा रहा है, फिर भी इसमें 90 FPS का सपोर्ट अब तक नहीं मिला है, तो अब आप उम्मीद नहीं कर सकते हो कि इसमें आपको 90 FPS का सपोर्ट मिलेगा। डेली लाइफ में जो यूज़ होता है अगर उसकी बात करें तो अभी तक मुझे कोई ख़ास प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिली इस फ़ोन में। एक प्रॉब्लम है जो अभी भी चल रहा है इस फ़ोन में, ten eighty P thirty F P S पे ओ I S जो थोड़ा सा जिटर करता है। और एक प्रॉब्लम और है जो मुझे उतना कुछ खास दिक्कत नहीं होता, उससे बहुत रेयर मुझे देखने के लिए मिलता है। नोटिफिकेशन बार में जो बहुत सारा नोटिफिकेशन आ जाता है उसको स्क्रॉल डाउन करते हैं और जब उसको क्लियर करते हैं तो किसी किसी टाइम जो है वो क्लियर नहीं होता है। बहुत रेयर केस है ये, मुझे बहुत कम देखने के लिए मिला, इसलिए मुझे उतना कुछ खास दिक्कत नहीं हो रही। बाकी बैटरी परफॉर्मेंस की बात करें तो एक साल में इसका क्या हाल है, तो अगर मैं आपको स्क्रीन ऑन टाइम बताऊं तो सिर्फ मूवी देखने की बात करें ऑफलाइन तो मैं इसमें तीन मूवी देख चुका हूं। लगभग साढ़े आठ घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम था और उस टाइम बैटरी जो है 38% बची हुई थी। ये मैं रिसेंट की बात बता रहा हूँ, दो चार दिन पहले की बात है, मैंने ये मूवी देखी थी इसमें। और यूट्यूब वगैरह की बात करें, आप ऑनलाइन अगर वीडियो वगैरह देखते हो तो आपको छः घंटा साढ़े छः घंटे के आसपास स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाएगा। और कभी-कभी जो है इन्वायरमेंट की वजह से जो है बैटरी बैकअप थोड़ा सा अप एंड डाउन होता रहता है, लेकिन कुछ खास मेजर प्रॉब्लम जो है देखने के लिए बैटरी में भी नहीं मिली। चार्जिंग टाइम की बात करें तो चार्जिंग टाइम जो है इसका थोड़ा सा जो है बढ़ गया है। पहले 30 से 32 मिनट के आसपास में चार्ज हो जाता था, लेकिन अब 0 टू 100% चार्ज होने में 45 से 50 मिनट के आसपास लग जाता है। और डेली लाइफ में तो ये उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करता, लेकिन अगर आप कहीं जल्दी में होते हैं और अगर आप फ़ोन को चार्ज में लगाते हैं तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा दिक्कत देखने के लिए मिलती है। वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहता, जितना था इस फ़ोन के बारे में वो मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं कि क्या अभी के टाइम पे OnePlus Nord 2 बाय करना सही रहेगा या नहीं, क्योंकि तीस हज़ार रुपये के रेंज में बहुत सारा फ़ोन है जो अभी लॉन्च हो चुका है। दो तीन फ़ोन है जिसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो अभी रिसेंट में ही लॉन्च हुआ है Redmi K50i। अगर आपको MIUI से कुछ खास दिक्कत नहीं है तो आप इस फ़ोन को कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि छब्बीस हज़ार रुपये के आसपास का ये फ़ोन है और इसमें जो प्रोसेसर दिया गया है ये काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर दिया गया है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलता इसमें, लेकिन 144 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। तो गेमिंग के लिए जो ये फ़ोन थोड़ा सा ठीक है, क्योंकि प्रोसेसर जो है इसका काफ़ी सही है। तो इस फ़ोन को अगर आप लेना चाहते हो तो इस फ़ोन को आप बाय कर सकते हो। इसके अलावा आप iQOO Neo 6 की तरफ जा सकते हो। बहुत ज़बरदस्त फ़ोन है ये। प्रोसेसर जो इसका स्नैपड्रैगन 870, बहुत ज़्यादा ही स्टेबल प्रोसेसर है और ओवरऑल जो है ये फ़ोन बहुत ही कमाल का फ़ोन है। कैमरा भी इस फ़ोन का काफ़ी अच्छा है, गेमिंग एक्सपीरियंस भी आपको इसमें काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिलेगा। तो तीस हज़ार रुपये के रेंज में अगर आप अभी के टाइम पे कोई फ़ोन लेना चाहते हो तो सबसे पहला ऑप्शन आपके पास जो है iQOO Neo 6 होना चाहिए। इसके अलावा एक दो हज़ार रुपये और अगर आप एक्स्ट्रा लगा सकते हो तो iQOO 9 SE भी आप बाय कर सकते हो, वो फ़ोन भी काफ़ी अच्छा फ़ोन है। हाँ, अगर आपको OnePlus का ही फ़ोन चाहिए तीस हज़ार रुपये के रेंज में तो फिर मैं कहूँगा कि आप OnePlus Nord 2 ही लो, क्योंकि इससे बेटर कैमरा जो है आपको OnePlus के किसी फ़ोन में नहीं मिलेगा इस प्राइस रेंज में। जो लोग OnePlus Nord 2T बाय करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, दो तीन हज़ार रुपये कम में आता है OnePlus Nord 2 के कंपेयर में। अगर आपको OIS से उतना कुछ खास दिक्कत नहीं है तो फिर आप OnePlus Nord 2T भी बाय कर सकते हो। लेकिन मैं कहूँगा कि आप दो तीन हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लगाओ और iQOO Neo 6 बाय कर लो, वो सबसे बेटर होगा आपके लिए। तो बस इतना ही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।